रितेश पांडे की पत्नी वैशाली को पसंद है पवन सिंह की आवाज़। आपको बता दें कि रितेश पांडे की आवाज़ बहुत ही सुरीली और मधुर है, लेकिन उनकी पत्नी वैशाली को अपने पति की नहीं बल्कि पवन सिंह की आवाज़ पसंद है। पवन सिंह के मोस्ट ऑफ गाने वैशाली के पसंद के हैं। ऐसा खुलासा खुद रितेश पांडे ने किया है कि मेरी तरह वैशाली को भी पवन भैया के गाने ही पसंद हैं। वैसे रितेश पांडे का गाना पूर्वी बयरिया ने भी एक रिकॉर्ड कायम किया है। पिछले 3 हफ्तों से लगातार यूट्यूब के म्यूज़िक में ट्रेंडिंग में है। कभी नंबर 1 की पोजीशन पे होता है तो कभी नंबर 19, तो कभी नंबर 5, तो कभी नंबर 4, तो कभी नंबर 8, तो कभी नंबर 10। पूर्वी बयरिया ने तो एक रिकॉर्ड कायम कर दिया है। वैसे रितेश पांडे के नाम तो भोजपुरी में सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड है। भोजपुरी में ही ना सही, लेकिन रितेश का गाना हेलो कौन हिंदी में ही सही, किसी भोजपुरी आर्टिस्ट का 750 मिलियन गाना जाना खाने की बात नहीं होती है। वैसे सभी को इंतज़ार है कब ये गाना 1 बिलियन होगा। अगर ऐसा हुआ तो रितेश भोजपुरी के पहले स्टार होंगे जिन्होंने ये कीर्तिमान स्थापित किया है। लेकिन पसंद पसंद की बात है। वैसे रितेश जब शुरुआत में गाने आए थे भोजपुरी इंडस्ट्री में तो उन्होंने पूरी तरह से पवन सिंह को कॉपी किया था और पवन सिंह ही उनके आइडल थे। तब पवन सिंह से मुलाकात के बाद रितेश को पवन ने ही समझाया कि अपनी आवाज़ में कुछ डिफरेंसेस लाओ, अगर तुम मेरे जैसा ही गाओगे तो अपनी अलग पहचान नहीं बना पाओगे। और पवन की इस सलाह को रितेश ने माना और आज रितेश पांडे भोजपुरी के एक सुरीले सिंगरों में से एक हैं। रितेश के आवाज़ में एक दम है, एक जादू है और एक दर्द है जो कि एक सिंगर को सिंगर बनाता है। रितेश हर टाइप के गाने गा लेते हैं। हाँ, ये बात और है कि उनकी पत्नी वैशाली को उनका सबसे अच्छा गाना जाए चंदा लगता है, जो कि मोस्ट ऑफ लोगों को पसंद। आप क्या कहते हैं इस रिपोर्ट के बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।